नमस्कार दोस्तों, 2011 का विश्व कप जिसमें भारतीय टीम अपने पिछले चारों मैच हार चुकी थी और ऑस्ट्रेलिया टीम पाकिस्तान से हारकर भारत से क्वार्टर फाइनल मैच खेलने आई थी। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में यह शानदार मैच खेला जा रहा था और इस स्टेडियम का पहले नाम सरदार पटेल cricket स्टेडियम था। तो दोस्तों आइए जानते हैं इस मैच में ऑस्ट्रेलिया जैसी मजबूत टीम ने भारत से किस तरह टक्कर ली थी। तो दोस्तों दोनों टीमों के बीच टॉस शुरू होता है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने पहले टॉस जीतने के बाद बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। ओपनिंग करने आए सलामी बल्लेबाज ब्रेड हेडन और शेन वाटसन ने आक्रामक बल्लेबाजी करनी शुरू की। इस समय शेन वॉटसन तेज बल्लेबाजी करते हुए आगे बढ़ रहे थे और क्रीज पर अपना पैर जमा चुके थे कि तभी मैच के 10वें ओवर में गेंदबाजी करने आए रविचंद्रन अश्विन ने शेन वॉटसन को 25 रन पर बोल्ड कर दिया, जिसके बाद भारत को पहली सफलता मिली। तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आए रिकी पोंटिंग ने ब्रेड हेडन के साथ रन गति को जारी रखा, लेकिन ऑस्ट्रेलिया का रन रेट इस समय बहुत ही कम था, जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने रन रेट बढ़ाने की जल्दबाजी में Brad Haddin, Michael Clarke, Michael Hussey समेत आधी ऑस्ट्रेलिया की टीम पवेलियन जा चुकी थी। इस समय ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 34 ओवर में 150 रन हो चुका था। इधर कप्तानी पारी खेलते हुए रिकी पोंटिंग की 104 रनों की बदौलत ऑस्ट्रेलिया 6 विकेट पर 260 रन ही बना पाई। गेंदबाजी में भारत की तरफ से रविचंद्रन अश्विन, जहीर खान और Yuvraj singh ने 2-2 विकेट लिए। भारत को पहले क्वार्टर फाइनल में जीता रही पाकिस्तान के साथ सेमीफाइनल खेलने के लिए यह मैच जीतना बहुत जरूरी था। भारत की बल्लेबाजी शुरू हुई, जिसमें सचिन तेंदुलकर तेजी से रन बना रहे थे कि तभी 8वें ओवर में वीरेंद्र सहवाग शेन वॉटसन की बॉल पर 15 रन बनाकर आउट हो गए, जिसके थोड़ी देर बाद सचिन भी 53 रन बनाकर आउट हो गए, जिसके बाद क्रीज पर विराट कोहली और गौतम गंभीर ने तेजी से रन बनाकर 50 रनों की शानदार पार्टनरशिप बनाई। लेकिन अफसोस विराट कोहली भी 24 रन बनाकर हसी की बॉल पर आउट हो गए। इस समय भारतीय टीम पूरी तरह से दबाव में आ गई थी, जिसके बाद गौतम गंभीर भी हताश में खेल रहे थे। वह 3 बार रन आउट होते हुए बच गए थे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की चुस्त फील्डिंग के आगे गौतम गंभीर आखिर में 50 रन बनाकर रन आउट हो गए, जिसके बाद Yuvraj singh और महेंद्र सिंह धोनी की जोड़ी क्रीज पर थी, लेकिन 190 रन पर महेंद्र सिंह धोनी भी ब्रेडली की बॉल पर 7 रन बनाकर आउट हो गए। इस समय भारत को जीत के लिए 75 बॉलों पर 74 रन चाहिए थे और इस समय ऑस्ट्रेलिया मैच पर पूरी तरह हावी हो चुका था। लेकिन इसके बाद क्रीज पर बल्लेबाजी करने आए Yuvraj singh और सुरेश रैना ने सूझबूझ और साहसिक पारी खेलते हुए भारतीय पारी को जीत की तरफ ले जा रहे थे। और अगले ही पल वह रोमांचक पल आया, जिसमें मैच के 48वें ओवर में गेंदबाजी करने आए ब्रेडली की बॉल पर Yuvraj singh ने कवर क्षेत्र में शानदार विजयी चौका लगाकर भारत को शानदार जीत दिलाई। भारत ने यह मैच 5 विकेट से जीत लिया। इस मैच में Yuvraj singh की शानदार 65 बॉलों पर 57 रन की मैच जिताऊ बल्लेबाजी के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड दिया गया। इसके अलावा दोस्तों इस विश्व कप में भारत और पाकिस्तान जो हमेशा कट्टर रहे थे, इन दोनों ने साथ मिलकर ऑस्ट्रेलिया की दादागिरी को ख़त्म किया था, जिसके बाद अगला मैच भारत और पाकिस्तान के बीच शुरू हुआ। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।